स्वस्थ शरीर के लिए लिवर का मजबूत होना जरूरी है। लिवर शरीर का सबसे महत्वपूर्ण अंग है। ये शरीर की रक्त अपूर्टी से विशाक पदार्तों को निकालता है। स्वस्थ रक्षरकरा के स्थर को बनाए रखता है। रक्त के ठक्के को नियंत्रित करता है और सेक्डों अन्य महत्वपून कार्य करता है। बदल रही लाइस्टायल से लोग मुटापा और डायबिटीज का शिकार बन रहे हैं। लिवर की खराब होने से कई तरह की बिमारियों का खत्रा बढ़ जाता है। लिवर की खराब होने का सबसे बड़ा कारण हमारा खान-पान, शराब का सेवन और वैशीले पदार्टों का इस्तिमाल है। इसलिए बाहरी तोर पर स्वस्थ तिखने वाले व्यक्तियों को भी लिवीज का सेवन करना जरूरी है। आई ये जानते हैं कौन सी बिमारियां लिवर को सबसे ज्यादा नुकसान पहुँचाती है। फैटी लिवर इस परिशानी की सबसे बड़ी वज़ा खान-पान में गड़बडी और शराब का ज्यादा सेवन है। वैसे फैटी लिवर की समस्या शराब पीने और ना पीने वाले दोनों को हो सकती है। पीलियां ये एक बिमारी है जो शरीर में बिली रुबिन की मात्रा अधिक होने के कारण होती है और लिवर के लिए बहुत ही नुकसान दायक है। आम तोर पर जब किसी कारणों से लाल रक्त कोशिकाएं तूट जाती है तो पीले रंग के बिली रुबिन का निर्मान होता है। हैपटाइटिस ये लिवर से चड़ी वो बिमारी है जो वाइरल इंफेक्शन के कारण होती है। इस बिमारी में लिवर में सूजन आ जाती है। देजोई द्वारा प्रस्तुद लिवीज लिवर के संपून स्वास्थे के लिए बहुत ही फायदेमन आशदी है। ये कोशिकाओ के निर्मान और रक्षा करता है। साथ ही लिवर की कर्यात्मक्शमता को बढाने में सहायता करता है। और भूप में व्रिधी, पाचन, आदी विकारों को बहतर बनाने में मदद करने के साथ-साथ लिवर को भी स्वस्थ बनाए रखता है। इसके अंदर हिमसरा, कास्मी, मकोई, अर्जुन, भंगडा, बुई आवला, पुनार्वा, गिलोई, दारुहल्दी, मूली, आवला, चितरक, विदांग, हरण, पिट पापर जैसे कई आयरुवेदिक तत्विस समिलित हैं जो हमारी पाचन शक्ती की व्रिधी के लिए महत् पूर्ण है, लिवी सिरप के विबिन लाब, लिवी सिरप के विबिन घटक में एंटी ओक्सिदेंट्स एवं हेप्टा प्रेटेक्टिव गुंदार्म होते हैं, जो लिवर के स्वास्ते को अच्छा करते हैं, ये शरीर से वैशीले तत्वों को बहार निकालता है, रक्त श प्रदान करता है, शरीर की याकरित कोशिकाओं को बढ़ाने और पूर निर्मान में मदद करता है, वैशीले तत्वों की सफाई के कारण होने वाले ओक्सिदेटिव स्टेट्स के खिलाफ सुरक्षा प्रदान करता है, लिवी सिरप का उपयोग लिवर होमियोस्टाटिस के नियांत्रन एवं राहत में सहायक है, एक से दो चमच या तस से पंदरा मिलीलीटर भोजन के बाद दिन में दो बार या चिकित्सिक के परामश अनुसाल लेना चाहिए,